डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का Smart Infotech की ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। मैं आपका ट्रेनर इमरान आप सभी का Smart Infotech computer education centre में आप सबका स्वागत करता हूं और चलता हूं tally के सेशन को आगे। आपका जो डे 18 था, डे 18 में हम लोग ने एडजस्टमेंट एंट्रीज़ को जाना, Adjustment Entries मैनुअल कैसे बनती हैं हमने उसके बारे में जाना। अब मैनुअल एंट्रीज़ बनाएंगे कैसे, यानी कुल मिला के हमने लास्ट टर्न पर उसमें ये जाना कि Adjustment Entries क्या होती हैं, क्या क्या कितने तरह के एडजस्टमेंट है। अब आज हम लोग जानेंगे ये सारी जो Adjustment Entries हैं उनको हम लोग मैनुअली पास कैसे करेंगे, यानी ये एंट्री पास यहाँ पर कैसे करेंगे मैनुअल, और उसके साथ साथ हम लोग ये भी जानेंगे ये सारी एंट्रीज हमारी tally सॉफ्टवेयर पे कैसे पास होगी। तो इस सेशन में पहले हम लोग जानेंगे tally को मैनुअल कैसे बनाएंगे। तो just remember students one thing, यहाँ पर आपको केवल ये दो रूल याद कर लेने हैं एडिशनल। आपके जो personal debit the receiver credit the giver, real debit what comes in credit what goes out, nominal debit all the losses and expenses and credit all the profits and incomes. ये रूल तो आपके ऐसे रहेंगे एंट्री पास करने में। इसके साथ साथ Adjustment Entries में ये दो नए रूल हमने आपको और दिए हैं। इसमें तीसरा चौथा आपका अपने आप तैयार हो जाएगा, तीसरा चौथा नहीं तैयार करना है, वो पहले दूसरे से ही हो जाएगा। बस आपको ध्यान क्या रखना है, ध्यान ये रखना है जो हमारी संपत्तियां होती हैं ना, जो मैंने आपको एसेंशियल्स शुरू के सेकंड लेक्चर में मैंने आपको समझाया था तो कि आ, हमारी एसेट्स क्या है, गुड्स क्या है। तो फिर से मैं एक बार एक लाइन में बता दूं, एसेट्स वो जो बिजनेस को चलाने के लिए ज़रूरी चीज़ें होती हैं, जैसे machinery, computer, plant, building, land, ठीक है ना, ये सारी और भी बहुत सारी एसेट्स, यानी जिन चीज़ों को हम बिजनेस को अच्छे से चलाने के लिए ख़रीदते हैं, जिन्हें बेचने के लिए नहीं खरीदते हैं, वो सब हमारी एसेट्स होती है। और जिनको हम बेचने के लिए ख़रीदते हैं, यानी जिनका हम बिजनेस कर रहे हैं, वो हमारा गुड्स होता है। तो एसेट्स और लायबिलिटीज़, ये दो रूल आपको यहाँ पर ध्यान में रखने हैं। लायबिलिटीज़ हमारी क्या होंगी? लायबिलिटीज़ जो हमको चुकाना है, देना है, जो हमारी कंपनी का का अभी जो है बकाया कंपनी को हमारी देना है, वो सब हमारी लायबिलिटीज़ है। तो बहुत शॉर्ट में हम समझा रहे हैं आपको। तो बस आपको ध्यान क्या रखना है, ध्यान सिंपली ये रखना है कि एसेट्स की जो डिफ़ॉल्ट बैलेंस है वो हमेशा डेबिट होती है, एसेट्स डेबिट में लिखे जाएंगे, ठीक है, और लायबिलिटीज़ हमारी क्रेडिट में लिखी जाएगी, ये याद रखना है। अब इनका रूल तीसरा चौथा क्या है? तीसरा चौथा बहुत सिंपल है कि जो भी चीज़ इनका जो डिफ़ॉल्ट बैलेंस है एसेट्स का डेबिट है और लायबिलिटीज़ का क्रेडिट है, बस ये याद रखना। एसेट्स की बैलेंस डेबिट होती है, लायबिलिटीज़ की बैलेंस क्रेडिट होती है, ओके। अब अगर इनका बैलेंस बढ़ रहा है, अगर कोई भी लेन देन है, इनकी वैल्यू बढ़ रही है, तो बढ़ने पर जो बैलेंस होता है वही रहेगा, चाहे वो एसेट हो चाहे लायबिलिटीज़ हो।
जो भी बैलेंस होता है इनका डिफ़ॉल्ट बैलेंस, ये बढ़ने पर, इनकी वैल्यू बढ़ने पर यही रहेगा, घटने पर अपोजिट हो जाएगा। मतलब जैसे एसेट्स की हमारी डिफ़ॉल्ट जो बैलेंस है वो डेबिट होती है, तो एसेट्स की वैल्यू अगर बढ़ेगी तो डेबिट ही रहेगी, यानी एसेट्स की वैल्यू अगर हमारी बढ़ती है तो वो डेबिट ही रहेगी। ऐसे ही लायबिलिटीज़ का बैलेंस हमारा क्रेडिट होता है, तो लायबिलिटीज़ की वैल्यू अगर बढ़ेगी तो वो हमारे क्रेडिट ही रहेगी। अपोजिट कब होगी? घटने पर, दोनों चीज़ घटने पर अपोजिट। तो एसेट्स हमारी डिफ़ॉल्ट बैलेंस एसेट्स की हमारी डेबिट होती है तो बढ़ेगी तो डेबिट रहेगी, घटने पर क्रेडिट। लायबिलिटीज़ की डिफ़ॉल्ट बैलेंस क्रेडिट होती है तो बढ़ने पर क्रेडिट रहेगी, घटने पर डेबिट। बस इतना सा ध्यान रखना है। तीसरा चौथा इसी बात पे लिखा हुआ है, आप खाली पहला दूसरा याद रखिए कि एसेट्स की जो बैलेंस है, एसेट्स की बैलेंस डेबिट होती है और लायबिलिटीज़ की बैलेंस क्रेडिट होती है, और बढ़ने पर यही रहेगा, घटने पर अपोजिट होगा। अब चलते हैं एंट्री की तरफ, तो बहुत आसानी से समझ में आएगा। ये सब कंपनी के ट्रांजैक्शंस मान लेते हैं हम लोग। कंपनी के पाँच सौ रुपये आउटस्टैंडिंग वेजेस है, यानी आपकी कंपनी को अभी वेजेस यानी मजदूरी पाँच सौ रुपये देना बाकी है। आउटस्टैंडिंग क्या होता है? जो हमने पेमेंट्स अभी क्लियर नहीं की है, जो हमारे ड्यूज़ हैं, जो बकाया है, तो पाँच सौ रुपये हमारे वेजेस के देना बाकी हैं। तो यहाँ पर इसकी जर्नल एंट्री कैसे बनेगी, देखिए जब एडजस्टमेंट है तो एडजस्टमेंट में कैश आपका कभी नहीं आएगा, हमेशा ध्यान रखिए, क्योंकि आउटस्टैंडिंग मतलब बाकी है, मतलब अभी हमने पे किया ही नहीं है। जब पे नहीं किया है तो कैश कहाँ से आ जाएगा? तो कैश किसी भी एडजस्टमेंट में आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, क्योंकि एडजस्टमेंट का मतलब ही है जो अभी हमारे ट्रांजैक्शंस कंप्लीट नहीं हो पाए थे, इसीलिए तो वो एडजस्टमेंट है। तो एडजस्ट कैसे करेंगे, अब हम उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर आउटस्टैंडिंग वेजेस जो हमारा है वो है पाँच सौ रुपये। पाँच सौ रुपये कंपनी को मजदूरी यानी वेजेस देना बाकी है। तो दो खाते हमारे यहाँ पे कैसे क्या बनेंगे उनको हमें समझना है। एक हमारा बनेगा वेजेस, क्योंकि मजदूरी देना बाकी है, दूसरा outstanding wages, out adjustment word के साथ। ये एक तो मजदूरी, एक कैसी मजदूरी है, ये बकाया मजदूरी है। तो वेजेस तो सिंपल आपका नॉमिनल अकाउंट होता है, नॉमिनल अकाउंट में देना बाकी है यानी आपका खर्च है, क्योंकि आउटस्टैंडिंग क्या है, खर्चा है, तो देना बाकी है, बकाया है, अभी आपने दिया नहीं है, तो ये आपका खर्चा है। और खर्चे आपके क्या होते हैं, पहले की तरह खर्चे नॉमिनल अकाउंट में डेबिट होते हैं, तो ये डेबिट हो जाएगा। अब इसको अपने नए वाले रूल से जो एडजस्टमेंट वाले होंगे, एडजस्टमेंट पे रूल अभी जो हमने दो रूल आपको याद कराए कि एसेट्स की बैलेंस डेबिट होती है, लायबिलिटीज़ की बैलेंस क्रेडिट होती है, तो इनके रूल एडजस्टमेंट वाले खाते पे लगेंगे। जहां ये आउटस्टैंडिंग वेजेस लिखा है, यहाँ पर आपका ये वाला रूल काम करेगा जो अभी आपने याद करा है, और पुराने वाले रूल आपके जो सिंपल वेजेस है वो उसमें लगेगा।
तो आउटस्टैंडिंग वेजेस, आउटस्टैंडिंग वेजेस क्या है, हमारी लायबिलिटीज़ है। लायबिलिटीज़ क्यों है? क्योंकि अभी कंपनी ने ये दिया नहीं है, देना बाकी है, तो कंपनी का दायित्व अभी बढ़ रहा है, लायबिलिटीज़ हमारी बढ़ रही है, हमें पे करनी है। तो लायबिलिटीज़ का डिफ़ॉल्ट बैलेंस क्रेडिट होता है और बढ़ने पर भी क्या रहेगा, क्रेडिट रहेगा। तो यहाँ पर इंक्रीमेंट इसीलिए मैंने लिखा है कि लायबिलिटी बढ़ रही है, तो बढ़ रही है तो बढ़ने पर ये क्या रहेगा, क्रेडिट रहेगा। तो ये हमारा क्रेडिट में आ जाएगा। तो एंट्री पहले की तरह बनाएंगे, वेजेस डेबिट होना है, वेजेस अकाउंट डेबिट, और आउटस्टैंडिंग वेजेस लायबिलिटी है, लायबिलिटी बढ़ रही है तो क्रेडिट हो जाएगी to outstanding wages account. Narration पहले की तरह बीइंग वेजेस आउटस्टैंडिंग की मजदूरी देना बाकी है, और सारे एडजस्टमेंट एंट्रीज जो भी होंगे हमारे वो सारे एडजस्टमेंट एंट्रीज आपके एफ सेवन में पास होंगे। एफ सेवन जो होता है आपका, ये टैली पर कौन से वाउचर का नाम है, आपने अगर याद किया होगा, जर्नल वाउचर, जिसकी एंट्रियां मैंने अभी एक भी आपको नहीं कराई और कहा था आगे बताएंगे। तो जर्नल वाउचर एफ सेवन में ये एंट्री जाएगी, ठीक है। तो आउटस्टैंडिंग वेजेस मजदूरी देना बाकी था, उसकी ये हमारी एंट्री बनी, ठीक है। इसके बाद दो, दोनों रूल यहाँ पर कैसे अप्लाई हो रहे हैं आपने देखा, इस वाले पे पुराना वाला रूल लगा क्योंकि ये सिंपल था, और ये एडजस्टमेंट वर्ड है तो एडजस्टमेंट में एडजस्टमेंट वाले जो रियल अभी हमने, अ, नौ, अ, जो आपको रूल बताए हैं सिंपल से, ये वाले रूल, बस ये आपको ध्यान में रखना है कि एसेट्स का बैलेंस डेबिट होता है, ये याद रखना है, लायबिलिटीज़ का बैलेंस क्रेडिट होता है, ये याद रखना है। और बढ़ने पर इनकी वैल्यू यही रहेगी, बढ़ने पर एसेट्स डेबिट ही रहेगी, बढ़ने पर लायबिलिटीज़ डेबिट, अ, क्रेडिट रहेगी, और घटने पर इनका अपोजिट होगा। अभी घटने वाला भी सीन आगे मिलेगा। तो यहाँ पर मजदूरी देना बाकी था हमें, इसलिए हमारा लायबिलिटी बढ़ रहा है, बढ़ने पर क्रेडिट होगा, इसलिए यहाँ पर क्रेडिट किया था। आई होप समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगली एंट्री की तरफ जो कि है prepaid insurance. Prepaid insurance, prepaid का मतलब मैंने आपको बताया था पहले से पे कर दिया, ये वो खर्चा है, खर्चा ये भी है, आउटस्टैंडिंग भी खर्चा है, प्रीपेड भी खर्चा है, दोनों के खर्चे में इतना अंतर है। आउटस्टैंडिंग आपने अभी दिया ही नहीं है, टाइम निकल गया आपने दिया नहीं, प्रीपेड आपने टाइम से पहले दे दिया, तो ये आपका एडवांस पेमेंट है, है खर्चा लेकिन एडवांस पेमेंट है, यानी ये उस टाइम पीरियड का खर्चा नहीं होता है जिस टाइम पीरियड पे हमने दिया। मिसाल के तौर पे अभी हमारा जो है आज एक दिसंबर है, तो एक दिसंबर को दिसंबर का तो खर्चा हमने दे दिया, दिसंबर के साथ साथ इंश्योरेंस हमने जनवरी का भी दे दिया, तो जनवरी का इंश्योरेंस तो जनवरी में दिखाएंगे ना। अगर इंश्योरेंस जनवरी वाला हम दिसंबर में दिखा रहे हैं तो अकाउंट्स गड़बड़ होगा, तो जनवरी दिसंबर में जनवरी वाली जो अमाउंट होगी इंश्योरेंस की खर्चे की वो घटा दी जाएगी और जनवरी में उसको सही से ऐड करके दिखाएंगे। तो यहाँ पर प्रीपेड इंश्योरेंस सात सौ रुपये है, जो इंश्योरेंस का खर्चा है वो सात सौ रुपये है, प्रीपेड है यानी एडवांस में दे दिया। तो यहाँ पर भी दो खाते हमारे बनेंगे। दो खाते कैसे बनेंगे, एक इंश्योरेंस बनेगा, नॉमिनल अकाउंट है, एक प्रीपेड इंश्योरेंस बनेगा। और प्रीपेड इंश्योरेंस हमारा जो एडवांस में दे दिया, तो एडवांस में दिसंबर में हमने जनवरी की भी पेमेंट कर दी, तो ये खर्च कब का है, जनवरी का है ना, दिसंबर का तो नहीं है, तो दिसंबर में ये हमारी एसेट कहलाएगा। तो प्रीपेड इंश्योरेंस हमारी करंट एसेट है और एसेट्स की डिफ़ॉल्ट बैलेंस डेबिट होती है, याद रखना। अब वैल्यू बढ़ेगी तो डेबिट रहेगी, ऑब्वियसली यहाँ पे वैल्यू बढ़ रही है क्योंकि ये एसेट है हमारी और ये हमारा खर्चा जनवरी का है, इस दिसंबर का नहीं है फॉर एग्जाम्पल। तो ये टाइम एडवांस में जो आपने पेमेंट करा है ये हमारे करंट टाइम के लिए, इस टाइम के लिए एसेट होगी और एसेट का डिफ़ॉल्ट बैलेंस डेबिट होता है, तो ये हमारा डेबिट में जाएगा। और ये इंश्योरेंस हमारा नॉमिनल अकाउंट है, नॉमिनल अकाउंट में इसे एज इनकम दिखाएंगे। क्यों इनकम दिखाएंगे, क्योंकि खर्च तो ये इस महीने का है नहीं। जब ये खर्च हमारा इस महीने का नहीं है तो इस महीने इसे एज इनकम ही तो दिखाया जाएगा ना, तो ये एज इनकम दिखाएंगे। एज क्यों मैं बोल रहा हूँ, इनकम की तरह, इनकम नहीं बोल सकते, क्यों, क्योंकि कोई इनकम है ही नहीं भाई, ये अभी खाली इस टाइम पीरियड के लिए खर्च नहीं है, जैसे ही अभी अगला मंथ आएगा तो ये खर्चे में दिखाया जाएगा। तो इसलिए इसको हम एज इनकम ट्रीट करेंगे कि इस महीने के लिए भाई खर्च नहीं है तो इसे इनकम मानेंगे और अगले महीने इसे खर्चे में दिखाएंगे। तो ये एज इनकम होगी और इनकम नॉमिनल अकाउंट में क्रेडिट में जाती है, इसलिए इसको to insurance account nominal account के नियम से क्रेडिट करा और एसेट का बैलेंस डेबिट होता है इसलिए हमने इसे डेबिट करा। जर्नल वाउचर एफ सेवन में एंट्री पास हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद मैंने कुछ प्रैक्टिस एक्सरसाइज दी है इसमें, इसको करने के लिए, ठीक है। इन एंट्रीज़ को आपको करना है और ये सारी एंट्रीज़ मैंने नहीं कराई है, तो आप सारी एंट्रीज़ कैसे करेंगे उसके लिए मैं आपको बताता चल रहा हूँ। अब हम आपको सॉल्व कराते हैं। ये वाली दो एंट्री तो आप खुद कर लेंगे। आउटस्टैंडिंग वहाँ पे वेजेस था, यहाँ रेंट है, वहाँ प्रीपेड इंश्योरेंस था, यहाँ प्रीपेड एडवर्टीजमेंट है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं एक्रूड इंटरेस्ट रुपीज़ फाइव हंड्रेड की तरफ, तो चलते हैं एक्रूड इंटरेस्ट रुपीज़ फाइव हंड्रेड। ये एंट्रियाँ मैं सॉल्व करा दे रहा हूँ आपको एक एक करके। अब देखिए यहाँ पर एक्रूड इंटरेस्ट, एक्रूड मैंने बताया ये वो इनकम होती है जो हमने अर्न कर ली लेकिन रिसीव नहीं हो पाई। तो दो खाते कौन से बनेंगे, एक हमारा बनना है एक्रूड इंटरेस्ट और दूसरा हमारा बनना है ओनली इंटरेस्ट, ठीक है। इसके बाद अब इनकी आइडेंटिफिकेशन कर लेंगे पहले की तरह जैसे करते हैं। तो इसकी ये हमारा एक्रूड इंटरेस्ट है, एक्रूड वो इनकम जो हमने अर्न कर ली लेकिन अभी हमें रिसीव नहीं हुई है, तो ये हमारी इनकम है नॉमिनल अकाउंट में, ये हमारा जो है एसेट कहलाएगा, ये हमारा एसेट है।
एसेट है। क्यों एसेट है भाई? ऐसी इनकम है ये जो हमने अर्न कर ली है लेकिन अभी रिसीव नहीं हुई है। मिसाल के तौर पे हमने नवंबर की नवंबर में हमने जो है काम कर लिया, लेकिन आज दिसंबर आ गई और अभी नवंबर की हमें सैलरी मिली नहीं, तो इनकम तो हमारी नवंबर की ही है, तो ये हमारी संपत्ति है। एक्रूड क्या है? हमारी एसेट है, संपत्ति है। तो सब यहाँ पर ये डेबिट में जाएगा हमारा। इसके बाद क्योंकि एसेट्स बढ़ रही है हमारी यहाँ पे, इंटरेस्ट हमारी नॉमिनल अकाउंट में इनकम कहलाएगी, नॉमिनल अकाउंट में इनकम है, और इनकम हमारे क्या होंगे, क्रेडिट में जाएंगे यानी टू में जाएंगे। तो एंट्री बनकर हमारी क्या आ जाएगी, एक एंट्री हम आपको यहाँ पे बता रहे हैं, ठीक है, ये आपने नोट कर लिया होगा। एक एंट्री हम आपको यहाँ पे बता रहे हैं, एंट्री हमारी आ जाएगी, बाकी की हम खाली आपको ये रफ काम बताएंगे, ये वाला एंट्री आप खुद बनाइएगा, एक बत-, यहाँ पे और बना दे रहे हैं। डेबिट हमारा एक्रूड इंटरेस्ट होना है, तो यहाँ पे लिखेंगे accrued interest account D R कितना है, पाँच सौ रुपये, फाइव हंड्रेड, क्रेडिट में टू इंटरेस्ट अकाउंट कितना है हमारा, ये भी फाइव हंड्रेड, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे बीइंग इंटरेस्ट एक्रूड लिख देंगे, ये नरेशन हो गया। और ये एंट्री सारी एडजस्टमेंट एंट्री ध्यान रखिएगा अंडरस्टूड है, सब एफ सेवन में जानी है, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। एफ सेवन में ये पास हो जाएगी। आई होप आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। इसी तरीके से हम अगली और एंट्री की तरफ बढ़ेंगे। अब हमारी अगली एडजस्टमेंट होगी स्टूडेंट्स ये वाली अनएक्रूड कमीशन रुपीज़ सिक्स हंड्रेड। चलते हैं अनएक्रूड कमीशन रुपीज़ सिक्स हंड्रेड की एंट्री कंप्लीट कर रहे हैं हम लोग। एंट्री अब आप बनाइएगा, मैं खाली डेबिट क्रेडिट किसे करना है वो बता दूंगा। Unaccrued commission rupees six hundred. Unaccrued मैंने आपको बताया ये वो कमीशन होता है, कमीशन ही नहीं कुछ भी अनएक्रूड हो सकता है। बेसिकली अनएक्रूड क्या है वो मैंने आपको बताया था लास्ट टर्न पर, जिन्होंने हमारी एडजस्टमेंट्स कितनी होती हैं, किस एडजस्टमेंट को क्या कहते हैं, वो डे 18 वाली वीडियो ज़रूर देखें, उसमें सारे एडजस्टमेंट्स मैंने एक्सप्लेन किए। अनएक्रूड का मतलब मैंने बताया था वो हमारी इनकम जो हमने अभी अर्न नहीं की लेकिन हमें पहले से मिल गई, ठीक है। तो यहाँ पर आपका एक लेजर बनेगा कमीशन, ठीक है, ये आपका जाएगा नॉमिनल अकाउंट में। और नॉमिनल अकाउंट में चूंकि ये कैसा कमीशन है जो अभी हमने कमाया नहीं है लेकिन हमको पहले से मिल गया, ये हमने अभी कमाया ही नहीं है लेकिन हमको पहले से मिल गया, तो ये हमारा कमीशन एक जो है ये नॉमिनल अकाउंट है, ये अभी हमने कमाया नहीं है जो हमें पहले से मिल गया, तो इसको एज एक्सपेंस में रखेंगे क्योंकि ये अभी हमारा इस बार की इनकम है ही नहीं। एज एक्सपेंस क्यों, एक्सपेंस क्यों नहीं, क्योंकि ये एक्सपेंस नहीं है, ये हमारे इस समय इस टाइम पीरियड की इनकम नहीं है, बट आने वाले टाइम पीरियड की ये हमारी इनकम होगी। तो अभी के लिए इनकम नहीं है तो एज एक्सपेंस की तरह इसे दिखाएंगे हम। यहाँ पर दूसरा हमारा बनेगा अनएक्रूड, अनएक्रूड इनकम। अनएक्रूड इनकम या अनएक्रूड कमीशन डायरेक्ट नाम दिया हुआ है तो कमीशन ही लिखेंगे हम लोग, अनएक्रूड कमीशन। ये हमारा लायबिलिटीज़ कहलाएगा और लायबिलिटीज़ का डिफ़ॉल्ट बैलेंस क्रेडिट होता है। यहाँ पे लायबिलिटी हमारी और बढ़ रही है, क्यों बढ़ रही है भाई? ये छः सौ रुपये तुम्हारे कमीशन इस टाइम के तो है नहीं, ये एडवांस आपको इनकम मिल गई है जो अभी हम, आपने अर्न भी नहीं की, पहले से मिल गई। तो यहाँ पर हमारी लायबिलिटीज़ बढ़ रही है, हमारा दायित्व है कि अभी हम इसे पूरा करें और बढ़ने पर लायबिलिटीज़ हमारी क्रेडिट होती है। तो इसकी जो एंट्री बन के आएगी, एंट्री क्या बन के आएगी, कमीशन अकाउंट डी आर, इसे आप डेबिट में रखेंगे, टू अनएक्रूड कमीशन अकाउंट, ये एंट्री आपकी बन जाएगी। ये हो गई एंट्री नंबर फाइव। इसके बाद सॉरी फोर, अब आते हैं एंट्री नंबर फाइव पर, ये वाली bad debts on debtor rupees five hundred. तो देखते हैं bad debts on debtor rupees five hundred की एंट्री हमारी क्या बनेगी, देखते हैं। तो bad debts on debtors rupees five hundred है, तो फिफ्थ नंबर पे हम लोग बढ़ते हैं, bad debts on debtors rupees five hundred. तो चलिए इसकी तरफ बढ़ते हैं हम लोग। पाँच नंबर है bad debts on debtors rupees five hundred, bad debts on debtors rupees five hundred. अब इसकी हमें एंट्री बनानी है। तो सबसे पहले एक लेजर आपका बनेगा, आपका पहला लेजर जो आपका बनेगा वो बनेगा बैड डेट्स, ठीक है। दूसरा लेजर आपका बनेगा वो बनेगा डेटर्स।
ठीक है। अब बैड डेट्स आपका क्या होता है, मैंने बताया जो पैसा देनदारों से हमें वसूल नहीं हो पाता है, डूब जाता है, जो पैसा मर जाता है वो हमारा बैड डेट्स कहलाता है। तो ये नॉमिनल अकाउंट में लॉस है, पैसा डूब गया है हमारा। डेटर्स आपके जिनसे पैसा मिलता है भविष्य में, तो वो हमारे देनदार कहलाते हैं, डेटर्स कहलाते हैं। तो ये हमारी एसेट होती है, संपत्ति, क्योंकि इनसे हमें पैसा मिलता है। अब यहाँ पर हमें देखना है डेबिट कौन होगा और क्रेडिट कौन होगा। तो चलिए, लॉस है, नॉमिनल अकाउंट में लॉस डेबिट होते हैं, सिंपल सी बात है, आप जानते हैं। Debit are losses and expenses, loss और खर्चों को डेबिट करते हैं तो बैड डेट्स लॉस है, डेबिट होगा। डेटर्स एसेट होते हैं हमारे। अब यहाँ पर हमारी एसेट्स बढ़ रही है कि घट रही है? घट रही है भाई, जब नुकसान होगा तो संपत्ति घटेगी, घटेगी तो एसेट्स की डिफ़ॉल्ट बैलेंस डेबिट होती है, तो बढ़ने पर डेबिट रहेगी और घटने पर क्या हो जाएगी, क्रेडिट। तो घटने पर ये हमारा क्रेडिट में चला जाएगा, ठीक है, घटने पर ये हमारा क्रेडिट में चला जाएगा, तो इसको हम क्रेडिट में रखेंगे। एंट्री बन के हमारी क्या आ जाएगी, bad debts account D R, bad debts account D R to debtors account, to debtors account, narration being bad debts made, narration हम लिख भी दे रहे हैं, आप एंट्री बना लेना, being bad debts made, bad debts बनाया गया, ठीक है। ये भी एंट्री आपकी एफ सेवन में जाएगी, एडजस्टमेंट। पांच एंट्री हमने इस वीडियो में जानी, बाकी की पाँच छः एंट्री हम अगली वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो में हम लोग इतना ही रखेंगे, अगली वीडियो में बची हुई जो एडजस्टमेंट एंट्रीज है उनको जानेंगे, फिर उसके आगे की वीडियो में ये सारी एंट्रीज को टैली सॉफ्टवेयर पे कैसे पास करेंगे वो जानेंगे। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में आगे की एंट्रियों के साथ। Thank you so much.